हलो योरी बड़ी, कैसे हो, एक बात बताना तो भूली गई खंडाला हिल स्टेशन जाने के पहले हमने लोनावला हिल स्टेशन में जो जो देखने लाइज पाइंज थे वो साब देख लिए उसके बाद अमारे ड्राइवर ने गाड़ी म्कडोनल के पास खड़ी कर दी और बोले पास में ही व्याक्स मुजियम है आप देख लिजिए हम गाड़े से उतरे तो अमारे पती बोले क्या आप छोटे बच्चे हो व्याक्स के कुटले देखने के लिए हम बोले कुछ नहीं होता फोटे बच्चे नहीं है तो क्या हुआ यहां तक आएं तो देख ही लते हैं अमेरिका लंड़न व्याक्स के कुतले देखने तो नहीं जा सकते हैं इसलिए अभी या आएं तो देखी लते हैं व्यास के पुटले कैसे दिखते हैं, कैसे बनाते हैं, अभी यहां परी लोनावला में मालूम हो जाएगा। तिकेट लेकर हम सामने जारने लगे, तो पास में ही एक लड़की खड़ी थी, और कापी सारे लोग काउंटर के पास तिकेट लेने के लिए खड़े थे। वो हमारे पास आई और बोली आप लोग पुटलों का फोटो निकाल सकते हो, लेकिन पुटलों को कोई टच नहीं करेंगे। जैसे हमने एंटरी की, ओ माइ गाड, क्या गजब के पुटले हैं। ओ ये बोल नहीं सकता, साच पुछ नकली है। थोड़ी देर के लिए जिंदा दीली लगते हैं। समास सेवब अन्ना जी हजारे उपोशन के लिए जीस पोजिशन में बैटते थे वहां वही पर है। ऐसे कितने सारे देश विदेश के कलाकार, सिंगर, क्रिकेटर और अन्ने खिलाडी और कापी सारे वी आईपी और सैराट पिक्चर के नागराजी मंजूडे, आरची, परश्या, आधी सच मुच अरे पुतले में जान डाली है। जैसे मैंने सुनिल व्याक्स म्यूजियम का नाम सुना, मैंने अपने बेटों से पूचा, क्या ये व्याक्स म्यूजियम, जो बाली उटके जाने माने हीरो है, सुनिल सेटी जी, उनी का है। तो मेरे बेटे बोले, क्या मम्मी, ये की सुनिल सेटी हो सकता है, दुसरा कोई नहीं। सच मुच देखने में मज्या आ गया, पूरे पैसे वसूर। जैसे हमने होटेल में एंट्री की, उस होटेल के गेट के पास का एक फ्लावर मुझे बहुत ही पसंद आया। ऐसा फ्लावर मैंने कब भी नहीं देखा था, बहुत ही शानदार फ्लावर था। और होटेल मेनेजर हमारे पास में आये और बोले, क्या आप लोग कुछ लोगें। हमने एक दुसरे से पूछा, आप उस लेने वाले हो। मैंने तो सिर्फ बोल दिया, मुझे गर्मा गरम अध्रक वाली कम सक्कर की स्पेशल चाय। वह भी कब बसी में लेके आना। अभी कबार बसी के साथ भी चाई पिने का मज़ा कुछ और ही रहता ह। हमेशा की तरह लढका एक प्रे में पानी के साथ चाय लेका रहा। हल्की हल्की बारिज भी हो रही थी, और बदन को हलकी हलकी थन्ड भी मौसूस हो रही थी मैं बसी से फूर फूर करके चाइपिने लगी दोनों बेटे और पती एक दुसरे के तरफ देखकर हसने लगे और मैं फिर से पुरपुर करके अपनी चाए पीने लगी ताकि मेरी चाए फिर से थंडी ना हो जाए जैसे अमने उस होटेल में एंट्री की फिर से मैंने मैनेजर को बोला उस फुल का क्या नाम है तो होटेल मैनेजर बोले आप रुकिये मैं सब को उस फुल का नाम हुस्ता हो क्या है उस फुल की खासिये ये थी आस पास में जालीदार अरे रंग की पत्तिया और एक दंडी के साथ उप्टे जैसे सप्पेत रंगा छाता का आकार का एक पत्ता दुसरे दिन चेक आउट करने के बाद फिर से मैने होटेल मैनेजर से पुछा क्या आपको इस फ्लावर का नाम पता हुआ वो बोले सारी मैडम मैं गार्णर को बुलाता हूँ और उस फ्लावर का नाम पुस्ता हूँ तब तक हमारी गारी गेट के सामने आ चुकी थी दन्यवाद झाल